हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में platform का सार संग्रह देखने वाले हैं। इससे पहले platform का और भी क्लास दिया जा चुका है, प्लेलिस्ट आकर आप चेक कर लीजिएगा। आप में से अगर कोई नए हो तो आप यहाँ पे एक नज़र देख लीजिए। सार संग्रह में रेलवे, एसएससी, बीएसएससी, दरोगा, कांस्टेबल, बीपीएससी, जेएसएससी, यूपीपीएससी, यूपीएससी है, जेपीएससी है, टीईटी है, इन सारे एग्जाम में वर्ष 2022 में जो भी सवाल पूछा गया है ना, सबका संग्रह आप अभी देख रहे हो। प्लेलिस्ट आकर आप चेक करिएगा, समझ जाएंगे आप अच्छे से। सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा प्रश्नों का संग्रह इस बुक में दिया गया है platform में। आप लोग पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख लीजिए। इसके बाद भारतीय इतिहास एवं संस्कृति जैसे है, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन है, अर्थ इकोनॉमिक्स है, विविध है, खेलकूद है, भारत और विश्व का भूगोल है, हर एक टॉपिक को अच्छे से वन लाइनर के रूप में दिया गया है। यहाँ पे आप चाहें तो देख लीजिए अच्छे से। लास्ट वाले क्लास में वर्ष 2022 में विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों के संग्रह में से भारतीय इतिहास एवं संस्कृति को देखे थे। आज के इस क्लास में दो टॉपिक को कवर कर लेंगे। पहला तो रहेगा राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन और सेकेंड रहने वाला है भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान। संविधान आप अच्छे से जानते हो कितना जरूरी है आपके हर एक एग्जाम के लिए। दोनों क्लास टॉपिक को ना एक क्लास में लिया गया है, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। लास्ट वाले क्लास में पलासी के युद्ध के बारे में गलत प्रिंट था और गलत बताया भी गया था। पलासी का युद्ध 23 जून को हुआ था। आप में से काफ़ी लोगों ने कमेंट करके बताया था, बहुत अच्छा लगा देखकर। 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को पलासी का युद्ध हुआ था। अगर आपको कहीं पे कुछ बताना हो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आप जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हो प्लेलिस्ट आकर चेक करिएगा, आपके लायक क्लास हो चैनल से आप लोग जुड़ जाइएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास के पॉइंट नंबर फर्स्ट से। भारत के किस स्वतंत्रता सेनानी की आत्मकथा वाई एम एन एथिस्ट है? सही जवाब है भगत सिंह। भारतीय स्वतंत्रता के दौरान हुए दंगों पर आधारित प्रसिद्ध उपन्यास नाम है पिंजर, किसके द्वारा लिखी गई थी? पिंजर लिखा गया था अमृत प्रीतम के द्वारा। Pinjar Amrit Pritam, Y I M N atheist Bhagat Singh याद करिएगा। सुरेंद्रनाथ बनर्जी की आत्मकथा क्या है? और नेशन, अ नेशन, नेशन होगा, नेशन is the making सही जवाब है। व्यपगत के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने।
उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम जो ट्रेड यूनियन, यूनियनों के साथ व्यक्तित्व कामगारों के संबंध में भारतीय श्रम कानून को विनियमित करता है, क्या है वह? तो वह है औद्योगिक विवाद अधिनियम। उन्नीस सौ सैंतालीस का यह अधिनियम है, ध्यान रखेंगे। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, बाल गंगाधर तिलक का यह नारा है। भारत के राष्ट्रवादी लोग जो आंदोलन हुआ था, इसके दौरान प्रसिद्ध एक उपन्यास था गौरा, किसके द्वारा ये लिखा गया था? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर लिखे थे। भा, भारत में जो आपको पता है नमक सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, उसमें महात्मा गांधी को महिलाओं के नमक सत्याग्रह में भाग लेने के लिए जो मतलब कहिए कि मनाने का काम किया था, वो किसने किया था? तो वो कमला देवी चट्टोपाध्याय के द्वारा किया गया था। भारत ने स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने वर्ष 1943 में राष्ट्रीय सेना आज़ाद हिंद फौज, जिसे 1942 में रास बिहारी बोस और कैप्टन जनरल मोहन सिंह ने बनाया था, इनको किसने पुनर्जीवित किया था? सही जवाब है सुभाष चंद्र बोस ने। अल्लूरी सीताराम राजू भारत के किस राज्य के आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी थे? सही जवाब है आंध्र प्रदेश के थे Alluri Sitaram Raju. Waiting for a visa B R Ambedkar साहब के द्वारा लिखित आत्मकथा है। भारत में बाल विवाह निषेध अधिनियम कब पारित हुआ था? तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। सत्यशोधक समाज की स्थापना की एवं मूर्ति पूजा और जाति व्यवस्था के विरुद्ध मुहिम चलाई थी ज्योतिराव गोविंदराव फूले ने। राजा राम मोहन राय ने किस सामाजिक धार्मिक समुदाय की स्थापना की थी? राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज, आपको ध्यान रखना है। वर्ष 1913 में भारत के बाहर स्थापित एक क्रांतिकारी संगठन का नाम क्या था? गदर पार्टी। प्रसिद्ध गीत ऐ मेरे वतन के लोगों मूल रूप से किसके द्वारा गाया गया था? लता मंगेशकर के द्वारा। किस राजनीतिक दल ने भारत में पंजाबी सूबा आंदोलन का नेतृत्व किया था? शिरोमणि अकाली दल ने किया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, इसके प्रभाव के रूप में घटित घटना क्या है? तो ब्रिटिश सरकार द्वारा हंटर समिति की नियुक्ति की गई थी। रॉबर्ट क्लाइव किस उम्र में 1743 ईस्वी में इंग्लैंड से मद्रास आया था? 18 वर्ष की आयु में 1743 में रॉबर्ट क्लाइव इंग्लैंड से कहाँ पर? तो मद्रास आया था। मार्ले मिंटो सुधार की शुरुआत के समय में भारत का वायसराय मिंटो सेकेंड था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला का नाम सरोजनी नायडू है। बंगाल में द्वैत शासन व्यवस्था को समाप्त किया था वारेन हेस्टिंग्स ने। अठारह सौ सतासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अध्यक्ष के रूप में संबोधित किया था बदरुद्दीन तैयबजी ने। खिलाफत आंदोलन के नेता का नाम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों द्वारा किस मुगल शासक को देश छोड़ने के लिए मजबूर किया गया? बहादुर शाह जफर को। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेज के द्वारा बहादुर शाह जफर को देश छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था। सत्रह सौ तिहत्तर में बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल का नाम वारेन हेस्टिंग्स था। महात्मा गांधी की आत्मकथा का नाम है सत्य के साथ मेरे प्रयोग। वर्ष अठारह सौ सड़सठ में दादोबा पांडुरंग और उनके भाई आत्माराम जो पांडुरंग है, इनके द्वारा किस चीज़ की स्थापना की गई थी? प्रार्थना समाज की। केशव चंद्र सेन ने लोगों को एक ईश्वर में विश्वास करने और केवल एक ईश्वर की पूजा करने के लिए उद्देश्य से दौरा किया था। कहाँ का? महाराष्ट्र का दौरा केशव चंद्र सेन के द्वारा किया गया था। स्वामी विवेकानंद का असली नाम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्त। मंगल पांडे को बैरकपुर में किस ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के लिए फांसी मतलब कब दिया गया था? तो 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को बैरकपुर में कब ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के लिए फांसी 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को दी गई थी। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन हुआ था वर्ष 1906 में। कलकत्ता में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। वंदे मातरम राष्ट्रगान किसने लिखा था? सही जवाब है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। मानवता के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत किसने दिया? श्री नारायण गुरु के द्वारा मानवता के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत दिया गया था। ग्रेट ब्रिटेन यानी कि यूनाइटेड किंगडम की संसद की एक अधिनियम है जिसके तहत उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश भारत को भारत और पाकिस्तान के दो नए स्वतंत्र प्रभुत्वों में विभाजित किया गया था। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट के तहत भारत में ब्रिटिश शासन का विरोध करने के लिए खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का आयोजन हुआ था वर्ष 1919 से 22 में। 1950 में इंडोनेशियाई राष्ट्रपति भारत के प्रथम गणतंत्र दिवस की शोभा बढ़ाने वाले मुख्य अतिथि कौन थे? डॉक्टर सुकर्णो। वर्ष 1950 में इंडोनेशियाई राष्ट्रपति भारत के प्रथम गणतंत्र दिवस की शोभा बढ़ाने के अतिथि के रूप में आए थे।
स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था क्या थी? अल्प विकसित और रुद्ध मानी गई थी। स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था क्या थी? अल्प विकसित और रुद्ध। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान देश की आबादी का लगभग कितना प्रतिशत ज़्यादातर गांवों में रहा, रहता था और कृषि के प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपनी आजीविका प्राप्त करता था? सही जवाब है पचासी परसेंट। किस स्वतंत्रता सेनानी को भारत के लौह पुरुष की उपाधि से सम्मानित किया गया है? सही जवाब हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल को। भारत के शैक्षणिक संस्थान महात्मा गांधी के अंग्रेजों के साथ असहयोग के आह्वान की प्रतिक्रिया स्वरूप स्थापित किए थे। जामिया मिलिया इस्लामिया, गुजरात विद्यापीठ और काशी विद्यापीठ किया गया था। पूना पैक्ट महात्मा गांधी और किसके बीच में? महात्मा गांधी और अंबेडकर साहब के बीच में हुआ था पूना पैक्ट। वर्ष अठारह सौ छियानवे में महर्षि धोंधो केशव कर्वे ने विधवाओं और अन्य महिलाओं को शिक्षित करने के लिए कहाँ एक आश्रम की स्थापना की, क्योंकि वे शिक्षा के माध्यम से सशक्तिकरण में विश्वास रखते थे। पूना में किया गया था अठारह सौ छियानवे में विधवाओं और अन्य महिलाओं के लिए एक आश्रम की स्थापना। कौन क्रांतिकारी संगठन नौजवान भारत सभा के संस्थापकों में से एक थे, जिसकी स्थापना वर्ष 1926 में हुई थी? सही जवाब है भगत सिंह थे। वर्ष 1911 में कहाँ किंग जॉर्ज पंचम के राज्याभिषेक का जश्न मनाने के लिए एक दरबार का आयोजन किया गया? यहीं पर भारत की राजधानी को कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने के निर्णय की घोषणा भी की गई थी। दिल्ली में हुआ था 1911 में जो किंग जॉर्ज पंचम है उसके राज्याभिषेक का जश्न मनाने के लिए कहे दरबार का आयोजन। यंग बंगाल आंदोलन किनके द्वारा शुरू किया गया था, जो 1826 में कलकत्ता आए थे और उन्हें हिंदू कॉलेज में अंग्रेजी साहित्य और इतिहास के शिक्षक के रूप में नियुक्त किए गए थे? सही जवाब है हेनरी लुई विवियन डेरोजिए को। देखिए, यंग बंगाल आंदोलन के कह रहा है कि यंग बंगाल आंदोलन किनके द्वारा शुरू किया गया था, जो 1826 में कलकत्ता आए थे और उन्हें हिंदू कॉलेज में अंग्रेजी साहित्य और इतिहास के शिक्षक के रूप में नियुक्त भी किया गया था। तो ये विवियन डेरोजिए को नियुक्त किया गया था, ध्यान रखेंगे। वर्ष 1934 में स्थापित कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक कौन थे? सही जवाब है जयप्रकाश नारायण साहब थे। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती। ऐतिहासिक स्थान चौरी चौरा किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। आत्मीय सभा के संस्थापक का नाम राजा राम मोहन राय है। भारतीय इतिहास में 1756 में घटित हुई काल कोठरी की घटना कहाँ पर हुई थी? कलकत्ता सही जवाब है। गुरु पर्व सिख धर्म के सबसे पवित्र त्योहारों में से एक है। यह इनमें से किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? गुरु नानक देव की जयंती के रूप में आप गुरु पर्व को मनाया जाता है, याद रखिएगा। भारत के किस गवर्नर जनरल ने व्यपगत के सिद्धांत की नीति तैयार की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। प्रार्थना समाज, जिसके धार्मिक और सामाजिक सुधार के लिए काम करने वाली संस्था के रूप में जिसे मान्यता मिली, वर्ष अठारह सौ सड़सठ में किनके द्वारा बॉम्बे में स्थापित की गई थी? डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग के द्वारा। देखिए, प्रार्थना समाज बॉम्बे में धार्मिक और सामाजिक सुधार के लिए अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंग के द्वारा स्थापित किया गया था। 1850 में अंग्रेजों ने कौन सा अवधारणा पेश किया जिसके जिसने कह भारतीय अर्थव्यवस्था की संरचना को काफ़ी प्रभावित किया? सही जवाब है रेल परिवहन को। पहला होम रूल लीग की स्थापना किसके द्वारा? पहला वाला बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था। भारत में वैशाखी का त्यौहार वर्ष सोलह सौ निन्यानवे में सिखों के इन सब में से कितने नंबर के गुरु गुरु गोविंद सिंह के द्वारा स्थापित खालसा पंथ की स्थापना का प्रतीक है? सही जवाब है दसवें नंबर की। कौन प्रार्थना समाज के शुरुआती नेताओं में से एक थे? सही जवाब है Mahadev Govind Ranade. East India Company के शासन के अधीन भारत के अधिकार के अंतर्गत सभी क्षेत्र में विधवाओं के पुनर्विवाह को वैध बनाने के लिए कब हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ? वर्ष 1856 में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पास किया गया था। लाला लाजपत राय ने 1921 में कौन सी संस्था से जुड़ गए? Servant of the people society से। लाला लाजपत राय 1921 में servant of the people society से जुड़े थे। किसे व्यापक रूप से 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ग्वालियर टैंक मैदान बॉम्बे में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है अरुणा आसफ अली को। कौन भारत का अंतिम वायसराय था? माउंटबेटन।
देश में पाँच सौ बासठ रियासतों को एकीकृत करने, भारत के राजनीतिक एकीकरण करने का श्रेय किस हस्ती को? पटेल साहब को जाता है। पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जानते हैं। भारत के वायसराय कर्जन ने बंगाल का विभाजन की घोषणा 1905 में की थी। ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को विनियमित करने के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ था? सत्रह सौ तिहत्तर में पारित किया गया था। दिल्ली दरबार में कब किंग जॉर्ज पंचम का राज्यारोहण हुआ? आप जान गए 1911 में हुआ, क्या बार बार देखना इसको। वर्ष 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया। इसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। ध्यान रखें 1938 में कांग्रेस के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस थे। इन्होंने राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया था और अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। गांधी जयंती किस महीने में महात्मा गांधी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में भारत में मनाया जाता है? अक्टूबर में होता है। भारत में स्वशासन प्राप्त करने के उद्देश्य से सितंबर 1916 में मद्रास में भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रवादी बाल गंगाधर तिलक और भारतीय स्वतंत्रता सेनानी किन के द्वारा होम रूल लीग की स्थापना। होम रूल लीग, देखिए यहाँ पे मेन बात याद रखिए, 1916 में मद्रास में बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा होम रूल लीग की स्थापना की गई थी। पॉइंट नंबर फर्स्ट और सेकंड हम लोगों ने देखा। ध्यान रखें 2022 में पूछे गए सारे क्वेश्चंस को आप देख रहे हो, चाहे वो किसी भी जॉब का, जैसे में रेलवे है, एसएससी है, बीएसएससी है, दरोगा है, कांस्टेबल है, बीपीएससी, जेएसएससी, एनटीए, सीईटी है, टीईटी है, यूपीएससी है, यूपीपीएससी है, जेपीएससी है, यूपी ट्रिपल एससी है, सारे एग्जाम का कहिए कि मास्टर वीडियो, मास्टर बुक आपके लिए यह है। क्लास को ध्यान से देखिए, इन्हीं सारे सवाल को घुमा फिरा करके पूछा जाता है। देखिए आप लोगों में से अगर किसी को और भी किसी तरह का प्रॉब्लम हो, परेशानी हो, कुछ बताना हो, कुछ पूछना हो, नंबर है यहाँ पे थ्री लिखा गया है, आप अगर चाहें तो इस नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट का मतलब ध्यान से सुन लीजिए आप लोग, व्हाट्सएप पे आप लोग बस मैसेज कर दीजिएगा अगर कुछ बात हो, फ़ोन पे बात करना हो, कुछ पूछना कुछ पूछना है व्हाट्सएप करिए, रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। अगर कुछ ज़रूरी हो तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, हाँ बात करनी है, क्योंकि बहुत टाइम ऐसा होगा फ़ोन लगाएंगे स्विच ऑफ आएगा, ऑन भी रहेगा शायद बात नहीं हो पाएगी, बट अगर आप मैसेज करेंगे किसी भी तरह का प्रॉब्लम होगा खुद से कॉल कर लिया जाएगा। आइए पॉइंट नंबर थर्ड में देखते हैं भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान को।
इस टॉपिक को जो भी आप देख रहे हो ना, इसे आप ज़रूर अच्छे से देखिएगा, याद कर लीजिएगा। हर एक टॉपिक आपको याद करना ही पड़ेगा, बस इस टॉपिक को आपको काफ़ी ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि ज़बरदस्त यहाँ से सवाल पूछा जाता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ चौवन सही जवाब है। लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्यसभा के उपसभापति के द्वारा किया जाता है। राज्य किसी भी नागरिक के साथ धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के भी आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। यह अनुच्छेद पंद्रह में दिया गया है। लोक लेखा समिति के सदस्यों को कितनी अवधि के लिए चुना जाता है? एक वर्ष के लिए। लोक लेखा समिति के सदस्य की अवधि होती है कितने की? एक वर्ष की। संघ की कार्यपालिका का हिस्सा नहीं है भारत का सर्वोच्च न्यायालय। अखिल भारतीय के किस जो भारतीय संविधान है इसके किस अनुच्छेद में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा? अनुच्छेद एक सौ उनतीस में कहा गया है। भारत में सबसे पुराना उच्च न्यायालय है कलकत्ता उच्च न्यायालय, जो इसकी क्या स्थापना जुलाई अठारह सौ बासठ में हुई थी। कर्नाटक राज्य में विधान परिषद के कितने सदस्य हैं? कर्नाटक में पचहत्तर। भारतीय संविधान न्याय न्यायविद फली एन नरीमन की आत्मकथा है before memory friends and autobiography. मौलिक अधिकार की सुरक्षा के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय पांच तरह के रिट जारी करते हैं। भारतीय संविधान की संघीय विशेषता नहीं है। भारतीय संविधान की संघीय विशेषता अखिल भारतीय सेवाएं नहीं है। भारतीय संविधान के किस भाग में संघ लोक सेवा आयोग का प्रावधान है? भाग चौदह में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ की कार्यपालिका से संबंधित है? अनुच्छेद बावन से लेकर के अठहत्तर तक संबंधित है। मौलिक कर्तव्य नहीं है, क्या नहीं है? चुनाव के दौरान मतदान करना। महाराष्ट्र राज्य में सीटों की संख्या कितनी है? सही जवाब है उन्नीस। कोई भी मंत्री कितनी अवधि तक संसद के किसी भी सदन का सदस्य न होने पर उस अवधि की समाप्ति के बाद मंत्री पद पर नहीं बना रह सकता है, लगातार छः महीने तक कहीं एब्सेंट रहने पे। संगीत नाटक अकादमी भारत सरकार के किस मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक संस्था है? संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत अंतर्गत ये आता है। उपराष्ट्रपति का चुनाव, चलिए उपराष्ट्रपति से सवाल है, बताइए किसी भी इंसान को अगर उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव लड़ना हो तो उसका मिनिमम एज कितना होना चाहिए? कमेंट करके फटाक से बताइए। उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवार को मिनिमम कितना एज पूरा कर लेना होता है। अब यहाँ पे कह रहा है जमानत राशि के तौर पर कितनी राशि जमा करनी होती है? पंद्रह हज़ार रुपये सही जवाब है। अनुच्छेद बत्तीस को भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा किसने कहा? बी आर अंबेडकर कहे थे। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे सौंप सकता है? भारत के राष्ट्रपति को। विधान परिषद के अध्यक्ष होते हैं, विधान परिषद के सदस्यों के द्वारा चयनित किए हुए होते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध संशोधन प्रक्रिया से है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में क्या दिया गया है? संविधान का संशोधन से रिलेटेड बात है इसमें। किस राज्य का, किस राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन हैं? महाराष्ट्र में। भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों के कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह। भारत के बताइए कि किस मानक साधन के, भारत में किस मानक साधन के द्वारा चुनाव होता है? ईवीएम के थ्रू, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के थ्रू होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कानूनों के समान संरक्षण और कानून के समक्ष समानता का प्रावधान है? अनुच्छेद चौदह इसके लिए आपको याद करना है। कह रहे एक्स जिसकी आयु दस वर्ष है, एक कारखाने में कार्यरत है, एक्स जो है वो किस अधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है? शोषण के विरुद्ध। कहने का मतलब है कोई एक आदमी है, नाम ले लीजिए कुछ भी, उसका आयु दस वर्ष है, आपको पता है दस वर्ष के बच्चों से काम नहीं करवाना होता है, और ये ना किस अधिकार का, तो शोषण के विरुद्ध अधिकार का उल्लंघन माना जाता है। छोटे राज्यों के कुछ अपवादों के अतिरिक्त राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या मिनिमम साठ और मैक्सिमम पाँच सौ होता है, जिसमें कि कुछ अपवाद में किसी किसी में चालीस है, इसीलिए यहाँ पे कहा गया है अपवाद को छोड़ के। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के विचार को कहाँ से? अमेरिका से लिया गया है। शिक्षा के अधिकार को भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया था वर्ष दो हज़ार दो में। भारत के संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य की प्रत्येक विधानसभा जब तक कि जल्द ही भंग ना हो जाए अपनी पहली बैठक के लिए नियत तिथि से कब तक जारी रहेगी? पाँच साल तक होती है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के तहत किस अनुच्छेद में ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है? अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है। दिल्ली नगर निगम नगर निगम जो संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस लोकसभा में किस मंत्रालय के द्वारा प्रस्तावित किया गया था? गृह मंत्रालय के द्वारा। भारतीय संविधान के अनुसार भारत में राज्य विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्षों के लिए होता है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद तैंतालीस बी को जोड़ा गया था राज्य की नीति निर्देशक तत्वों में।
भारत के संविधान में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए तब तक योग्य नहीं होगा जब तक वह अपनी आयु पूरा नहीं कर लेता है 35 वर्ष का। किसके बारे में? राष्ट्रपति के बारे में कहा गया है, ठीक है। आप लोगों से सवाल उपराष्ट्रपति के बारे में पूछा गया है, अगर उसका आंसर आगे नहीं मिलता है तब तो ज़रूर दें। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निदेशक सिद्धांतों के अनुप्रयोगों का जिक्र किया गया है? अनुच्छेद सैंतीस में। निर्वाचन क्षेत्रों की अधिकतम सीमा जहां जहां से चुनाव लड़ा जा सकता है, दो जगह से लड़ा जा सकता है, मतलब दो जगह से आप चुनाव लड़ सकते हैं, तीसरे से नहीं। संविधान अनुसूचित जनजाति के बारे में कह रहा है। आदेश संशोधन विधेयक जो 2022 था, इसमें 7 फरवरी 2022 को लोकसभा में पेश किया किया था, अर्जुन मुंडा ने पेश किए थे। भारतीय संविधान के अनुसार कितने वर्ष से कम उम्र के किसी भी बच्चों को किसी कारखाने में या खदान में काम करने के लिए या किसी अन्य खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जा सकता है। चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को लगाने पे कानूनन जुर्म होता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कुछ मामलों में दोनों सदनों के संयुक्त बैठक का उल्लेख करता है? अनुच्छेद 108 के तहत। भारतीय संविधान में ब्रिटेन के संविधान से ली गई है संसदीय सरकार। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सजा नहीं मिलेगी? अनुच्छेद 20 में कहा गया है। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में संघ सूची से संबंधित प्रावधान है? सातवीं अनुसूची में संघ सूची से सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है। भारत के संविधान का अनुच्छेद 280 वित्त आयोग के बारे में, जो कि एक संवैधानिक निकाय है, बताते हैं, बताता है। कृषि कानून निरसन विधेयक 2021 के अंतर्गत कुल कितने कानूनों को निरस्त किया गया था? तीन कानून को। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का हिस्सा कुलीन तंत्र नहीं है। भारतीय संविधान ने संशोधन की प्रक्रिया ग्रहित की है दक्षिण अफ्रीका से। अपराधियों का उन्मूलन किसके अंतर्गत आता है? समता के अधिकार के अंतर्गत आता है अपराधियों का उन्मूलन। राज्यसभा की अध्यक्षता की जाती है उपराष्ट्रपति के द्वारा। यहाँ, यहीं से एक सवाल बनता है ना कि वह कौन सा सदन है जहाँ पर कि उसके जो अध्यक्ष होते हैं वो उस सदन के नहीं होते हैं, तो उपराष्ट्रपति होते हैं। लोकसभा की अध्यक्षता अध्यक्ष के द्वारा। संसद का सत्र शुरू होता है प्रश्नकाल से। राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा। कौन सा मौलिक अधिकार मानव तस्करी बेगार और अन्य प्रकार के जबरन श्रम को प्रतिबंधित करने से संबंधित है शोषण के विरुद्ध अधिकार। भारत संविधान का कौन सा अनुच्छेद, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है? अनुच्छेद तेईस। भारत के राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण करने की तिथि से कितनी अवधि तक? पाँच साल के लिए। सवाल यहाँ पे पूछा जाता है कुछ अलग तरीके से कि भारत के राष्ट्रपति किस दिन से पाँच साल तक काम करते हैं, जब वे चुनाव जीतते हैं या फिर जब वो पद ग्रहण करते हैं? जब वे पद ग्रहण करते हैं, याद रखिएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित है कि राष्ट्र भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा? अनुच्छेद चौवालीस के तहत। अप्रैल 2022 तक लोकसभा के कितने आम चुनाव हो चुके हैं? सत्रह, यानी कि सत्रहवीं वाला था। भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? तीन। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेश का प्रतिनिधित्व करने के लिए सदस्य नहीं होंगे बीस से अधिक। बीस तक जो लोकसभा में कह रहा है केंद्र शासित प्रदेश का प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्य होते हैं, बीस से अधिक नहीं होना है। किसी सदस्य द्वारा सदन के समक्ष किसी मामले पर बहस को संक्षिप्त करने के लिए पेश किया गया एक प्रस्ताव है, समापन प्रस्ताव होता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहली बार संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताओं में से एक है संघवाद। भारत में कितने स्तर के न्यायालय हैं? तीन। भारतीय संविधान के अनुसार भारत का एक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होगा जिसकी नियुक्ति की जाती है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। भारत के संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक गणतंत्र है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित है? भाग चार। यदि न्यायपालिका का यह मानना है कि संसद द्वारा पारित विशेष कानून संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन किया जाता है तो उसके पास ऐसे कानूनों की रद्द करने की शक्ति है, इसे कहते हैं न्यायिक समीक्षा। भारत की ब्रिटिश सरकार द्वारा पारित किस अधिनियम ने भारतीय परिषद को समाप्त किया? 1935 का भारत सरकार अधिनियम के तहत। मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित है, शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार। विनियोग विधेयक 2022 24 मार्च 2022 को लोकसभा में पेश किया गया था वित्त मंत्रालय के द्वारा। किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल है? कर्नाटक में है द्विसदनीय विधानमंडल। संविधान के भाग छः में राज्य विधानमंडल के घटकों से संबंधित अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से 212 तक है, भाग छः में। भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक कर्तव्यों के अनुसार भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को मानना और उसकी रक्षा करना भारत के प्रत्येक नागरिक का क्या होगा? कर्तव्य होता है।
उन राज्य के साथ साथ अन्य राज्य के साथ साथ इन राज्य में विधान परिषद मौजूद है, उत्तर प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए डी के अनुसार देश के नागरिकों को देश की रक्षा करनी चाहिए और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा के लिए तत्पर रहना चाहिए, अनुच्छेद इक्यावन ए डी के तहत। वार्षिक वित्तीय विवरण भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 112 में। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कुल कितने विषय हैं? ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस सब्जेक्ट को रखा गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 के तहत स्थापित किस संवैधानिक प्राधिकरण को केंद्र तथा प्रत्येक राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों की प्राप्तियां एवं व्यय की लेखा परीक्षा करने की शक्ति प्रदान की गई है? सही जवाब है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। उन्नीस सौ बिरानवे में भारतीय संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची में किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा यह शामिल हुआ था? तिहत्तरवें के तहत। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म के आधार पर भेदभाव को प्रतिबंधित यानी कि रोक लगाता है? अनुच्छेद पंद्रह। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम कब पारित किया गया था? 2021 में आवश्यक सेवा, आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम पारित किया गया था। भारतीय संविधान का संरक्षक कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय होते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधनों का उद्देश्य स्थानीय सरकारों को मजबूत करना और देश भर में उनकी संरचना को कामकाज में एकरूपता के तत्व को सुनिश्चित करना है? तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन है सही जवाब। भारतीय संविधान में चौवालीसवें संविधान संशोधन के परिणाम स्वरूप क्या हुआ था? संपत्ति के अधिकार को, जो कि पहले मौलिक अधिकार में था, उसको हटा करके मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया। भारतीय वित्त आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के तहत? वित्त आयोग का 280 के तहत स्थापना हुआ है। किशोर न्याय अधिनियम 2015 की धारा दो ट्वेल्व के तहत बालक को एक ऐसे व्यक्ति के रूप में परिभाषित करती है कि जिसने 18 वर्ष की आयु पूरी नहीं की हो, उसे बालक माना जाता है। भारत के संविधान में स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत शामिल हैं वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता। भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आबाद आबाद संरचना संचरण का, शांतिपूर्वक निरायुध सम्मेलन का। भारत के इनमें से किस राज्य में पंचायती राज नहीं है? याद कर ले, नागालैंड, मेघालय और मिजोरम में नहीं है।
किस वर्ष पंचायती राज मंत्रालय बनाया गया? 2004 में। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 51 ए किससे संबंधित है? मौलिक कर्तव्य से। उन्नीस सौ नवासी में किस समिति ने स्थानीय सरकारी निकायों के लिए संवैधानिक मान्यता प्राप्त की थी? पी के गुंथन समिति ने सही जवाब है। भारतीय संविधान में बारहवीं अनुसूची के साथ कितना अनुच्छेद है? 448 सही जवाब है। भारतीय संविधान का पालन करना, राष्ट्रगान और राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करना हमारे संविधान में शामिल मौलिक कर्तव्य है। कैसा? पहला। पंचायती राज संस्थानों में तिहत्तरवें संशोधन द्वारा लाए गए परिवर्तनों के बाद भारत के सभी राज्य में कितने स्तर की पंचायती राज संरचना है? तीन तरह का सही जवाब होगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानव तस्करी और जबरन श्रम के निषेध का प्रावधान है? अनुच्छेद तेईस में। बिहार की पंचायत और नगर पालिका में महिलाओं को कितना परसेंट का आरक्षण दिया जाता है? Fifty percent. कोई पार्टी लोकसभा चुनाव में या चार राज्य के विधानसभा चुनाव में कुल वोटों में से कम से कम कितना प्रतिशत वोट हासिल करती है और लोकसभा में कम से कम चार सीट जीतती है, उसे राष्ट्रीय पार्टी का तो छः परसेंट अगर जीत लेता है तो छः परसेंट वोट आना चाहिए। भारत के संविधान में मूल कर्तव्य को कहाँ के संविधान से लिया गया? नागरिक कर्तव्यों से उधार किए कहा जाता है। यूएसएसआर से सही जवाब होगा। भारत में पंचायत निकाय का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्षों का। दिसंबर 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश पारित किया था कि विधि आयोग सूचना के अधिकार के अधिकारी के समकक्ष दहेज निषेध अधिकारी के नियुक्ति के मुद्दे पर विचार कर सकता है। यह आदेश देने वाले न्यायाधीश का नाम डी वाई चंद्रचूड़ और ए एस बोपन्ना साहब मिलकर दिए थे। संवैधानिक उपचारों के अधिकार से क्या अभिप्राय, मतलब क्या मतलब? मतलब है कि यदि किसी नागरिक को लगता है कि सरकार द्वारा उसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है तो वे न्यायालय जा सकते हैं। इसे संवैधानिक उपचार के अधिकार कहा गया है। शहरी स्थानीय सरकार जो कितनी अधिक आबादी वाले किसी भी महानगर के विकास के लिए काम करती है, भारत में नगर निगम के रूप में जानी जाती है, दस लाख सही जवाब हो जाएगा। कौन सा अभिप्राय उन मामलों से है जिन पर उच्चतम न्यायालय द्वारा निचली अदालतों में जाने से पहले प्रत्येक रूप से विचार किया जाता है? आरंभिक अधिकारिता होता है। कौन सा अभिप्राय पूछेगा? तो आरंभिक अधिकारिता बताना है। भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? पच्चीस।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस में किस मौलिक अधिकार का उल्लेख है? संवैधानिक उपचार का अधिकार का दिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद की सदस्यता के लिए योग्यता निर्धारित करता है? कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद चौरासी। कौन सा पुरस्कार ग्राम सभाओं को शामिल करके सामाजिक आर्थिक विकास में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए ग्राम पंचायत या फिर ग्राम परिषद को दिया जाता है? यह है नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार। कर्नाटक सरकार ने विनय समरस्य योजना की घोषणा की थी। किसने? कर्नाटक सरकार ने, जो राज्य भर की ग्राम पंचायतों में किसको मिटाने के लिए एक जागरूकता कार्यक्रम था? अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत जिसे कहते हैं। लोकसभा की बैठक के लिए न्यूनतम सदस्यों की संख्या सदन के सदस्यों का एक बटे दस होना होता है। भारत के किस प्रधानमंत्री के मंत्रिमंडल में डॉक्टर मनमोहन सिंह पहली बार वित्त मंत्री बने थे? तो पीवी नरसिम्हा राव के समय में doctor Manmohan Singh first time वित्त मंत्री बने थे। कौन सा भारतीय संविधान में शामिल एक मौलिक अधिकार नहीं है? संपत्ति अर्जित करने का अधिकार। सभी पंचायत संस्थानों में वे सीटें जो कुल आरक्षित सीटों के कितने से कम ना हो कि अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति जैसा भी मामला हो, यहाँ से संबंधित महिलाओं के आरक्षण महिलाओं के लिए क्या आरक्षित किया जाएगा तो एक तिहाई हो जाएगा सही जवाब। किस अनुच्छेद में भारतीय राष्ट्रपति के निषेधाधिकार का वर्णन है? अनुच्छेद अनुच्छेद 111 हो जाएगा सही जवाब। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि चौदह वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को कारखाना, खदान इन सब जगहों पर नहीं लगाना है, जो अभी आपने देखा था। अनुच्छेद चौबीस आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव अभियान का उद्देश्य विद्यालयों में कौन सी बीच की आयु वाली लड़कियों के नामांकन और प्रतिधारण में वृद्धि करना है? तो ग्यारह से चौदह आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। मूल कर्तव्य में 2002 में संविधान के छियासीवें संशोधन जोड़ा गया था। यहाँ पे ऑप्शन ऑप्शन मतलब समझिए, माता पिता या संरक्षक छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने यथास्थिति बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करें, सही जवाब हो जाएगा।
कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के जो भाग नौ है पंचायत को जोड़ने के लिए जिम्मेदार किया गया था, तो इसके लिए आपको बताना है तिहत्तरवां ये संविधान संशोधन हुआ था। भारत के संविधान की कौन सी विशेषता यूके यानी यूनाइटेड किंगडम के संविधान से लिया गया है? एकल नागरिकता। वित्त आयोग संविधान द्वारा अधिदेशित एक निकाय है जिसे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत स्थापित किया गया था? अनुच्छेद 280 के तहत। सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के पास बंदी प्रत्यक्षीकरण अधिकार परीक्षा, परमादेश, उत्प्रेषण, निषेध आदि की प्रकृति में रिट जारी करने की शक्ति है। अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद 226 में। भारत के संविधान में अर्ध संघीय शासन प्रणाली की विशेषता किस देश से? कनाडा से लिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ग्राम सभा से संबंधित है? अनुच्छेद 243 का ए। स्वर्ण सिंह समिति ने भारत के संविधान में किसे शामिल करने की सिफारिश की? मौलिक कर्तव्य को। स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? आर के शनमुखम चेट्टी साहब थे। प्रत्येक ग्राम पंचायत का प्रतिनिधि कितने सरपंच करते हैं? एक हो जाएगा सही जवाब। 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से किस अनुच्छेद के तहत संविधान के भाग चार के क में दस मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? अनुच्छेद 51 के ए में। मंत्रिपरिषद जो कि भारत सरकार के बारे में कहा रहा है, इसका अध्यक्ष कौन करता है? इसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। भारत के संविधान में न्यायिक पुनर्वलोकन की अवधारणा किस देश के संविधान से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। किस अधिनियम का उद्देश्य अनुसूचित क्षेत्रों के पंचायतों से संबंधित संविधान के भाग नाइन के प्रावधानों को विस्तारित करना था? पेशा अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे। मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे जिनके पास संविधान की मसौदा तैयार करने का कार्य दिया गया था? तो अंबेडकर साहब के पास। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद शिक्षा के अधिकार से संबंधित है? अनुच्छेद 21 का ए। प्रारंभ में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को शामिल किया गया था? सही जवाब है चौदह भाषाओं को। राज्य वित्त आयोग की मुख्य भूमिका क्या होती है? राज्य और स्थानीय निकाय के बीच कर, टोल और शुल्क की शुद्ध आय का वितरण और निर्धारण करना। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायत का उल्लेख मिलता है? भाग नौ में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी और वह इसका प्रयोग प्रत्यक्ष रूप से स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेंगे? यह बात अनुच्छेद एक सौ चौवन में कही गई है।
भारतीय संविधान में वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की कर्तव्यों की संख्या देख लीजिए। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण से संबंधित है? अनुच्छेद 50। भारत सरकार का संवैधानिक निकाय कौन सा नहीं है? नीति आयोग। किस वर्ष प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग की स्थापना की गई थी? 1950 में। और इसके साथ ही कह रहा है पंचवर्षीय योजना का युग भी शुरू हो गया था, ध्यान रखिएगा 1950 में। पंचायत चुनाव किसके द्वारा? राज्य निर्वाचन आयोग का काम है। केंद्रीय बजट को किसी शेष वित्तीय वर्ष के लिए वार्षिक वार्षिक वित्तीय विवरण रूप में भी जाना जाता है। यह भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया? अनुच्छेद 112 में। दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी 1966 में। 1966 में दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। कौन सा संवैधानिक उपचार के अधिकार के अंतर्गत आता है? भाग तीन के द्वारा प्रदत्त अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उचित कार्रवाई द्वारा उच्चतम न्यायालय को स्थानांतरित करने का अधिकार गारंटीकृत है। 2002 में संविधान के छियासीवें संशोधन के द्वारा भारत के मौलिक कर्तव्यों के खंड के के तहत कौन सा अतिरिक्त कर्तव्य शामिल किया गया था? यदि माता पिता या संरक्षक है छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने यथास्थिति बालक का। कौन सा भारत में शहरी स्थानीय शासन का एक अंग है? सही जवाब हो जाएगा नगर पंचायत। भारत के राष्ट्रपति पद पर निर्वाचन हेतु उम्मीदवार के लिए वांछित 35 वर्ष, आपने देखा भी था अभी। यदि राष्ट्रपति की यह राय है कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है तो वह लोकसभा में उस समुदाय से कितने समुदाय के कितने से अधिक सदस्य का नाम निर्देशित करते थे? दो का करते थे। निजता का अधिकार, जिसे सर्वोच्च न्यायालय ने जस्टिस के एस पुट्टुस्वामी बनाम भारत संघ 2017 के ऐतिहासिक मामले में मूल अधिकार के रूप में मान्यता दी थी, मुख्य रूप से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित था? अनुच्छेद 21 से। किस वर्ष राजभाषा अधिनियम अधिनियमित हुआ था? वर्ष उन्नीस में। नगर निगम के संदर्भ में एल्डरमैन की सही परिभाषा निगम के मनोनीत सदस्य होते हैं। भारत के संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में ग्राम सभा के अनिवार्य निर्माण का प्रावधान किया गया है। ग्राम सभा किससे बनी होती है? पंचायत क्षेत्र में मतदाता के रूप में पंजीकृत वयस्क मत सदस्यों से। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के प्रावधानों के अंगीकरण हेतु भारतीय संविधान निर्माता द्वारा किस देश के संविधान से लिया गया? तो ये फ्रांस के संविधान से लिया गया था।
कौन सा एक राजनीतिक अधिकार है? मतदान का अधिकार राजनीतिक अधिकार होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हिंदी को संघ की राजभाषा राजभाषा के रूप में अनुच्छेद 343 के तहत। सामान्य परिस्थितियों में सामान्यतः नगर निगम का प्रमुख कौन होता है? मेयर हुआ करते हैं। भारत के संविधान में मूल अधिकारों के किस अनुच्छेद के तहत धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान पर भेदभाव करने का रोक लगाया गया है? अनुच्छेद 15 के तहत लगाया गया है। ग्राम पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। कौन सी शर्त भारत के राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार होने के लिए आवश्यक होना चाहिए? आवश्यक अनिवार्य नहीं है कह रहे हैं ना। संसद में दस वर्ष का अनुभव वगैरह ऐसा कोई बात नहीं है। कौन निर्वाचित पदाधिकारी नहीं है? तो कार्यकारी अधिकारी नगर परिषद होते हैं जो निर्वाचित पदाधिकारी नहीं होते हैं। भारत के संविधान के संदर्भ में संविधान सभा के निर्वाचित अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी? तो बाईस भाषाओं को आधिकारिक भाषाओं के रूप में मान्यता दी गई थी। उच्चतम न्यायालय की रजिस्ट्री के अध्यक्ष होते हैं महासचिव। कौन सा केंद्र सरकार के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? छावनी परिषद। पंचायती राज मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित स्वामित्व योजना के तहत भूखंडों के मानचित्रण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ड्रोन का यूज किया जा रहा है पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा। स्वामित्व योजना भी ध्यान रखेंगे। भारतीय संविधान की उद्देशिका में समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता शब्द की संविधान संशोधन के द्वारा बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए आयु सीमा कितनी है? पैंसठ वर्ष मैक्सिमम कहा जा रहा है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 123 किसे अध्यादेश अधिनियमित करने की शक्ति? तो राष्ट्रपति को। कौन सा कार्य स्थानीय निकायों के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आता है? तो कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना। किस वर्ष बयालीसवें संविधान संशोधन? ये उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा किया गया था और चौवालीसवां वाला हुआ था अठहत्तर में, वो भी काफ़ी फेमस है। कौन सा कार्य जिला प्रशासन का हिस्सा नहीं है? डाक सेवाएं। भारत के संघीय न्यायालय ने किस वर्ष कार्य करना शुरू किया? वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में। किस तिथि को हिंदी को भारतीय संघ की राजभाषा के रूप में अपनाया गया? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। पॉक्सो एक्ट का पूर्ण रूप क्या है? Full form the protection of children from sexual offences act है पॉस्को का फुल फॉर्म। कौन सा विषय भारतीय संविधान की समवर्ती सूची का भाग है? तो खाद्य पदार्थों का अपमिश्रण हो जाएगा सही जवाब। भारतीय संविधान के अनुच्छेद किसके अनुसार किसी व्यक्ति को उस कृत्य के लिए दोषी सिद्ध नहीं कर ठहराया जा सकता है जो उसके किए जाने के समय अपराध नहीं था? तो अनुच्छेद 20 के तहत।
छियासीवें संशोधन अधिनियम के द्वारा भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 ए जोड़कर इनमें से किस अधिकार को, ध्यान रखिएगा शिक्षा के अधिकार को जोड़कर स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में मूल अधिकार की सूची में शामिल कर लिया गया था। भारत में नगर निगम का राजनीतिक प्रमुख कौन होता है? नगर निगम का तो महापौर होता है। भारतीय संविधान में हुए तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के द्वारा ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के स्थानीय निकायों के सभी निर्वाचित कार्यालयों में महिलाओं के लिए कुल सीटों का आरक्षण सुनिश्चित हुआ है तैंतीस परसेंट का। बोडो, डोगरी और मैथिली संथाली को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 2003 में जोड़ा गया था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 के एक प्रावधान के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश किस वर्ष की आयु में अपने पद, किस आयु तक अपने पद पर आसीन रह सकते हैं? पैंसठ वर्ष तक, अभी आपने देखा था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ई के तहत प्रत्येक पंचायत यदि तत्समय प्रवृत्त किसी विधि के अधीन पहले ही विघटित नहीं कर दी जाती है तो पर, तो अपने प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से किस वर्ष तक बनी रहेगी, इससे अधिक नहीं हो सकती है, तो पाँच वर्षों के लिए। किस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में एक अध्याय फोर ए को जोड़ा गया जिसमें मौलिक कर्तव्य से संबंधित केवल एक अनुच्छेद इक्यावन ए शामिल था? बयालीसवें संविधान संशोधन में। भारतीय संविधान का कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम शहरी या स्थानीय निकायों से संबंधित है? चौहत्तरवें से। भारतीय संविधान के कितने अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों के बारे में प्रावधान है? तो बारह से पैंतीस तक में ना मूल अधिकार के बारे में दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत राष्ट्रपति को प्रत्येक पाँचवें वर्ष की समाप्ति पर या ऐसे पूर्वोत्तर समय पर जिसे राष्ट्रपति आवश्यक समझे वित्त आयोग का गठन, तो वित्त आयोग आप जानते हो दो सौ अस्सी अनुच्छेद में दिया गया है। भारत सरकार की संघीय कार्यपालिका का प्रमुख होता है प्रधानमंत्री। भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अनुच्छेद मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? भाग फोर का ए, अनुच्छेद पूछेगा इक्यावन का ए। भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची में कौन सी शक्तियां प्राधिकरण और उत्तरदायित्वों से यह संबंधित है? तो शहरी स्थानीय निकायों से संबंधित है। किस वर्ष भारत की संसद द्वारा आपराधिक प्रक्रिया यानी कि आपराधिक प्रक्रिया जो पहचान विधेयक था ये पारित हुआ था, वर्ष 2022 में हुआ था। कौन सा सांकेतिक शब्द कीवर्ड के बारे में कह रहा है, शब्द के बारे में कि देश में सरकार के एक से अधिक स्तरों के अस्तित्व को सुपरिभाषित करता है, संघवाद हो जाएगा सही जवाब। धर्मनिरपेक्ष शब्द को किस संशोधन अधिनियम के द्वारा भारत के संविधान की उद्देशिका में जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत।
बीटिंग द रिट्रीट आधा आधिकारिक तौर पर भारत के किस राष्ट्रीय उत्सव की समाप्ति को दर्शाता है? तो ये गणतंत्र दिवस जब मनता है, अभी आपने देखा था बीटिंग द रिट्रीट ये मनाया जाता है। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा शास्त्रीय भाषा का दर्जा पाने वाली पहली भारतीय भाषा का नाम है तमिल। तमिल जो है ना, ये भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के द्वारा शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त किया है और ये पहला ऐसा भाषा है। भारत में भारत में कह रहे हैं कि वार्षिक वित्तीय विवरण के साथ प्रस्तुत कौन सा विधेयक बजट में प्रस्तावित करों के आरोपण, उन्मूलन, छूट, परिवर्तन या विनि विनियमन के संबंध में विवरण प्रदान करता है? सही जवाब हो जाएगा वित्त विधेयक आपको बताना है। न्याय पंचायत का प्रमुख कौन होता है? सरपंच। भारत सरकार ने लड़कियों की शादी की आयु को बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया। इस कानून का पालन करने से क्या लाभ होगा? इससे किशोर की कह रहा है गर्भावस्थाओं में कमी आएगी। एक वर्ष में लोकसभा के कितने सत्र होते हैं? तीन। किसके अनुसार संसद ने संविधान संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन के बारे में कह रहा है कि किया और संविधान की उद्देशिका में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द को शामिल किया था अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। पंचायती राज संस्थाओं को किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के तहत। कौन सी संविधान की प्रमुख विशेषता नहीं है बताइए? ये जो आपका सामंत शाही को प्रोत्साहन है ना, ये भारतीय संविधान की विशेषता में नहीं है, प्रमुख विशेषता में नहीं है, ध्यान रखिएगा। सामंत शाही को प्रोत्साहन देना। कौन सा ग्राम पंचायत का कार्य नहीं है? तो ब्लॉक समितियों के बजट की जांच और अनुमोदन करने का काम ग्राम पंचायत का नहीं होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रावधान है राज्य का राज्यपाल प्रत्येक पांचवें वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन कर देगा जो पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्वलोकन करेगी, दो सौ तैंतालीस आई के तहत। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति को आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार दिया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रपति के पास आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार दिया गया है। भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूची है? बारह। किस अनुच्छेद में पंचायतों को परिभाषित किया गया? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। किसे भारत में सरकार के संघीय स्वरूप का परिणाम कहा जा सकता है? बहुस्तरीय सरकार संघ, राज्य और स्थानीय को कहते हैं।